दोस्तो आज इस फीडियो में हम Panasonic Eloga Pulse का review करने वाले हैं जिसे की launch किया गया है March 2017 यानि इसी महिने में इस phone को launch किया गया है 9690 रुपीज के price में यानि 9690 रुपे के price में और ये phone अभी आपको market में available मिलेगा फिलाल ये phone अभी एक ही colorless market में देखने को जी हां दोस्तो आज हम Panasonic Eloga Pulse का full review करेंगे और साथी साथ जानेंगे इस phone के detailed specifications के बारे में और साथी साथ जानेंगे Panasonic Eloga Pulse का pros and cons के बारे में यानि कि इसके good और इसके bad factors के बारे में और देखेंगे कि क्या हमें ये फोन इस प्राइस में यानि 9690 के प्राइस में हमें पैनसोनिक अलूगर पल्स खरीदना चाहिए या नहीं जी हाँ दोस्तों आज इस वीडियो में आपको इन सारे सवालों का जवाब मिल जाएगा नमस्कार दोस्तों मेरा नहीं राहूल और आप देखेंगे मेरा यूटीब चैनल गिकनोसेंग सबसे पहले बात करते हैं पैनसोनिक अलूगर पल्स के लुक के बारे में तो ये फोन एक प्रीमिम लुक वाला फोन है और अगर आप फोन के दीशे साइड में देखें तो ये एक 3D लुक देता है यानि कि जब आप इस फोन को हाथ में पकड़ेंगे तो ये एक अच्छा ग्रिप आपको दे सकता है फोन के रैट एम साइड में आपको मिलती है volume rocker और साथ में आपको मिलता है जो है वह power का एक Button फोन के लेफ्ट हैंड साइड में आपको देखने को मिलेगा वह sim slot यानि कि वहाँ पर आप अपने SIM को एंटर कर सकते है फोन के टॉप में आपको देखने को मिलती है 3.5 mm की jack जहां आप अपने headphone को लगा कर गाने सुन सकते हैं और फोन के bottom में आपको मिलती है mic calling के लिए या voice recording के लिए और साथी साथ आपको मिलता है वो है charging का एक port और फोन के back side को देखा जाए तो फोन के back में आपको मिलेगा camera और साथी साथ मिलेगा fingerprint sensor जी हां दोस्तों इस फोन में आपको fingerprint sensor भी देखने को मिल जाता है और फोन के सामने आपको मिलेगी वो है selfie camera So friends looks के बाद बात करते हैं अब फोन के detailed specifications के बारे में So इस फोन में आपको मिलेगा 1.2 GHz का quad core का processor जिसके साथ आपको मिलती है 2 GB की RAM यानि कि इन दोनों का combination आपको multitasking करने में बहुत मदद करेगा और साथी साथ आप इस फोन को long time के लिए use कर सके इसके लिए आपको दी जाती है 2200 mAh की एक battery और फोन के अगर storage के बारे में अगर बात करें तो आपको मिलती है 16 GB की inbuilt memory और साथी साथ जिसको आप expand कर सकते है 128 GB तक जी हाँ दोस्तो इस फोन के जो external memory है आप उसको expand कर सकते है 128 GB तक फोन के पीछे जो camera लगा हुआ है वो है 13 MP का camera LED flash के साथ और साथी साथ जो है fingerprint का sensor आपको तो मिलता ही है फोन का जो selfie camera है वो है 5 MP का camera और ये फोन Android 6.0 यानि Marshmallow पे operate करती है और साथी साथ जो इसमें खास बात ये है जो इसका एक cons है वो ये कि आपको एक ही sim slot मिलता है जो कि 3G और 4G दोनों support करता है तो ये था detail specification Panasonic Aluga Pulse का अब बात करता है Panasonic Aluga Pulse के pros and cons के बारे में यानि कि इसके अच्छी और बुरी जो चीज़े इस phone में है इसके बारे में चली अब बात कर लेते हैं तो अगर बात करे pros के बारे में यानि इस phone के advantages के बारे में तो आपको मिलता है एक बहुत बढ़िया सा camera यानि 13MP का rear और 5MP का front camera storage की बात करें तो storage का जो inbuilt है वो average है 16GB बट जो external है वो खास बात है कि हम इसे 128GB तक expand कर सकते हैं इसमें मिलेगी आपको OTG cable की support जी हाँ इसमें OTG cable जो है support करता है और सबसे best part यह है कि phone के security के लिए दी जाती आपको fingerprint की sensor जी हाँ दोस्ते इसमें आपको fingerprint sensor देखने को मिल जाएगा RAM 2GB की RAM जो average है सारे phones में और इस phone में भी आपको देखने को मिल जाएगा सो चलिए आप बात करते है cons यानि इस phone में क्या कमिया है उसके बारे में Panasonic Aluga Pulse के दो-तीन cons है जिसके बारे में हम अभी discuss करेंगे सो सबसे पहला है एक SIM slot सो आजकल के market में जो जितने भी phones निकल रहे हैं वो सारे के सारे dual SIM रहते है या तो दोनों में ही 4G support करता है या फिर किसी एक SIM slot में 4G support करता है बट दो SIM slots रहते ही हैं memory card के slot के अलावा बट इस phone में सिर्फ आपको एक ही SIM slot देखने को मिलता है साथी साथ इसमें FM आपको नहीं मिलेगा वैसे भी FM बहुत जादा लोग use नहीं करते हैं पर जो लोग इसे use करते हैं उनके लिए एक cons के तरह आप इसे ले सकते हैं कि इसमें आपको FM नहीं मिलने वाला है और साथी साथ इसकी price इसकी price के बारे में अगर बात करें तो इस price में जो है बहुत सारे ऐसे phone से जो इस phone को टक कर दे सकते हैं So friends, I hope आपको Panasonic Elego Pulse का पूरा पूरा review जो है और उसके detail specifications और phone का overview के बारे में जानकारे मिल चुका है और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को like करना बिलकुल ना भूलिएगा और आप अगर पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को subscribe करके मुझे support करना बिलकुल ना भूलिएगा तो चले मिलते हैं phone के अगले review में तब तक के लिए बाबाए